सो हेलो एवरीवन, कैसे हो सभी सभी। यहाँ पे डिस्कस करने वाला हूँ Indian Coastguard का मतलब जो सिलेबस है और जो जो सेक्शन वाइज मतलब स्टेजेस दिए हुए इनका ऑफिशियल वेबसाइट पे। हाँ, वन मोर थिंग पहले मैं बता देता हूँ वीडियो स्टार्ट करने से, लाइक एक दो कमेंट्स आ रहे हैं अंशु भाई ये फेक तो नहीं है, तो मैं आपके लिए एक बात बता देता हूँ यार। ये जैसे एयरफोर्स जो कंपनी लाइक सीडेक है पेपर कंडक्ट कराती है, तो वही आपका कोस्ट गार्ड का पेपर कंडक्ट कराएगी। ये कैसे पता? ये आपको Indian Coastguard की ऑफिशियल नहीं इंस्टाग्राम पेज पे ऑफिशियली पे देखने को मिल जाएगा। सीडेक के साथ में जो इनका मीन्स कॉम्प्लीमेंट लाइक समझौता टाइप में हुआ है वो आप जाके देख सकते हो। उन्होंने वहाँ पे ये भी मेंशन किया है कि इससे पहले कोस्ट गार्ड के 19 सेंटर थे। चलो मैं आपको वो भी दिखा देता हूँ। फिर अपने मेन टॉपिक पे वापस आते हैं, बात करेंगे section wise strategies and many more thing everything according to exam. लिखा है Indian coast guard website for conduct of online recruitment launch today, ठीक है, ऑनलाइन रिक्रूटमेंट के लिए लॉन्च किया गया, कल का है ये स्क्रीनशॉट, ठीक है। और इंस्टाग्राम पे मुझसे भी बात कर सकते हो यार, C H A U H A N A N S H U Chauhan Anshu two nine के नाम से मेरा इंस्टा I D है। आगे बढ़ते हैं, सबसे लास्ट में आते हैं, recruitment centre increase from 19 to 108 centre, मतलब एक 19 से लेके 108 सेंटर कर दिए गए हैं। To attract talented youth to join Indian coast guard, जो टैलेंट है उन मतलब यूथ का वो उन्हें इंक्रीज किया जाए, मतलब उन्हें लाइक इंस्पायर किया जाए कि आइए कोस्ट गार्ड ज्वाइन मतलब ज्वाइन कीजिए through the online examination, okay. और इसका pdf वैसे मैंने अपने telegram channel online education पे फॉरवर्ड कर दिया था, बट फिर भी अगर आपको अपने मन से डाउनलोड करना है तो जाओ सरकारी एग्जाम पे, कोई दिक्कत नहीं है, मिल जाएगा। सरकारी एग्जाम पे फ्रंट पेज पे मिलेगा, कोई वहाँ पे दिक्कत नहीं है। सरकारी रिजल्ट की बात नहीं कर रहा हूँ, सरकारी एग्जाम की बात कर रहा हूँ। फॉर्म फिलिंग 5 जनवरी से स्टार्ट होगा। Get ready guys. Eligibility condition कोई नहीं है कि आप कितना परसेंट होना चाहिए। ढाई सौ रुपये आपका, 250 आपका चार्ज लगेगा फॉर्म फिल करने के लिए। वन मोर थिंग मैं बता देता हूँ, अगर आप S C S T candidate हो तो ब्रदर आपको कुछ भी फिल नहीं करना पड़ेगा, मतलब कि कुछ भी पे नहीं करना पड़ेगा। और आपको एज रिलैक्सेशन भी मिल रहा है यहाँ पे, बस आपको सा, मतलब सारे के सारे डॉक्यूमेंट्स कंप्लीट कर लेने हैं यार। एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात कर लेते हैं, Navik GD के लिए टेन प्लस टू होना चाहिए, नाविक डोमेस्टिक ब्रांच, ये चलो मैं मेन टॉपिक पे आता हूँ, ये तो मैं बता चुका हूँ। एज वैसे जनरल वालों के लिए सबके लिए 18 से 22 साल के बीच में होना चाहिए। एज का क्राइटेरिया भी यहाँ पे दिया हुआ है, यहाँ पे किसके बीच में कितना होना चाहिए। मैं मेन टॉपिक पे आता हूँ। तो ये कुछ वैकेंसी का फंडा है, कुछ वैकेंसी मैं बोलूँगा ओवरऑल इतना वैकेंसी नहीं है, इससे ज़्यादा भी हो सकता है, इससे कम का तो चांसेस नहीं है, ज़्यादा होने के चांसेस है क्योंकि उन्होंने यहाँ पे ले रखा है कि वो अपने सेंटर के अकॉर्डिंग, ठीक है, टेन ट्वेल्व ही दे दिया, और अगर वहाँ पे स्लॉट्स आपको कम ज़्यादा देखने को मिले तो ज़रूर आपके और भी कैंडिडेट्स बढ़ाए जा सकते हैं। सिलेक्शन प्रोसीजर की बात कर लेते हैं। Recruit based on all India order of merit on their performance in stage first, second, third and fourth, explain in detail below. नीचे दिया हुआ है आपका first, second, third, fourth stage के बेसिस पे आप आपका सिलेक्शन होने वाला है। और हर एक स्टेप पे यहाँ पे ये भी दिया हुआ है कि आपका वेरिफिकेशन होता रहेगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन। एक चीज़ सजेस्ट करूँगा यार, कोस्ट गार्ड पे जाने का अगर सपना हो ना, बहुत अच्छी जॉब है, तो मेरे अकॉर्डिंग डॉक्यूमेंट अच्छे से कंप्लीट करना, क्योंकि डॉक्यूमेंट्स में बहुत बार करते हैं, मैंने इसका रिव्यू दिया है। अब चलो मैं यहाँ पे मेन फैक्ट जो मुझे वीडियो पे बनाना था ये वाला, काफ़ी लोगों को ये समझ में ही नहीं आ रहा है कि कैसा है यार, क्योंकि मैं जब Navik GD का सिलेबस मतलब लेने गया, क्योंकि मुझे सिलेबस डिस्कस करना था और बताना था कि कैसे प्रिपरेशन करनी है वगैरह वगैरह, तो मुझे ये सारी की सारी चीज़ें देखने को मिली। है क्या? पहला नंबर, आप सभी जितने भी लोग हो यार, Navik DB का मान लो पेपर तो देना ही पड़ेगा, Navik DB का पेपर सेक्शन फर्स्ट आपको देना ही पड़ेगा, वो आपके लिए कंपलसरी है। उसमें अब आपका देखो 30 नंबर पासिंग मार्क की बात कर लेते हैं, तो 30 नंबर आपका अनरिजर्व लाइक जनरल वालों के लिए, ईवीएस वालों के लिए, ओबीसी वालों के लिए 30 नंबर चाहिए होगा। और बात कर लेते हैं डीबी वालों, मतलब कि एससी एसटी कैंडिडेट को लिए 27 नंबर चाहिए होगा। और कोई मतलब ऐसा यहाँ पे ये कुछ मतलब क्राइटेरिया पे रिमार्क्स पे कुछ भी नहीं दिया हुआ है। अगर जीडी की बात कर लेते हैं, आप मैं कहता हूँ केवल Navik GD का फॉर्म भरोगे तो भाई साहब आपको सेक्शन फर्स्ट भी देना पड़ेगा, मतलब आपको Navik DB वाला भी मान लो एग्जाम देना पड़ेगा। उसके मैं ये नहीं कहता कि Navik DB का एग्जाम देना पड़ेगा, मैं ये कहता हूँ कि आपको वो क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने पड़ेंगे। आपको उनका जो पेपर है ना सेक्शन फर्स्ट, मतलब कि अर्थमेटिक मैथ भी आपको पढ़ना पड़ेगा, then जाके आपको सेक्शन फर्स्ट क्लियर करना पड़ेगा और सेक्शन सेकंड क्लियर करना पड़ेगा, ठीक है। मतलब कि तीस मार्क यहाँ पे, ये तीस बीस पचास मतलब thirty plus twenty is equal to fifty marks आपको चाहिए अनरिजर्व से, ईवीएस ओबीसी से, और एससी एसटी से हैं तो आपको 44 मार्क्स चाहिए। अगर बात कर लेते हैं यहाँ पे सेक्शन वाइज की, तो passing in section first and section second separately in compulsory, आपको section first and section second में पास करना कंपलसरी होगा। बस कुछ नहीं है यार, इतने नंबर आपको लाने हैं, जैसे 50 नंबर यहाँ पे लाने पड़ेंगे और 30 नंबर यहाँ पे लाने पड़ेंगे, तो 60 में 30 कुछ ज़्यादा नहीं होते सभी को। अब मैं एक बात बता दूं, ये इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स, मैकेनिकल, ये जितने भी बड़े-बड़े पोस्टों वाले ना, इनको भी यार सेक्शन फर्स्ट देना पड़ेगा, समझ रहे हो ना। सेक्शन फर्स्ट मतलब कि मान लो जो डीबी का पेपर होगा वो इनको भी देना पड़ेगा, देन इनका मेन पेपर होगा जो आपका सेकंड वाला होगा, उसका मैं सिलेबस यहाँ पे भी बताता हूँ। ओके, कोई दिक्कत आई थिंक नहीं होगी। तो आगे बढ़ते हैं यहाँ पे और डिस्कस करते हैं। अब वेरियस एग्जाम का जो सेक्शन वाइज होने वाला है, सेक्शनल जो होने वाला है, कैसे कि एग्जाम कंडक्ट कराया जाएगा वो यहाँ पे डिस्कस कर लेते थे। जिसे जो सेक्शन फर्स्ट देना है वो सभी को देना है, तो उसमें मैक्सिमम मार्क्स आपका कितना होगा 60, जिसमें आपको 30 मार्क लाने हैं भाई अगर आप जनरल से आते हो, ओबीसी से आते हो। अगर S C, S, S C S T category से हो तो 27 नंबर में आपका काम चल जाएगा। टाइम अगर मैक्सिमम मार्क्स 60 मिनट होगा, टाइम 45 मिनट होगा, क्वेश्चन नंबर 60 होंगे, मतलब पर क्वेश्चन 60 होगा और नो निगेटिव मार्किंग, ठीक है, निगेटिव मार्किंग कोई भी नहीं होने वाला। बस आपको 30 नंबर लाने हैं। इसमें 60 में से अगर बात कर लेते हैं तो मैथ्स के 20 क्वेश्चन, साइंस के 10 क्वेश्चन, इंग्लिश के 15 क्वेश्चन, रीजनिंग के 10 क्वेश्चन एंड जीके के 5 क्वेश्चन। मीन्स ओवरऑल मैं बोल दूं तो यहाँ पे आपका पेपर 60 नंबर का होगा।
ये जीडी, मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल सबको पास करना है यार, ठीक है। बस आपको लेकिन इतने नंबर लाने हैं 30 आगे। और ये किसके बेस पे आएगा, क्लास टेंथ के सिलेबस के बेस पे। अब ये इंडियन डीबी का मैं जब सिलेबस बताऊंगा और उसका जीडी का, तो उस बेसिस पे आप सब समझ पाओगे, ठीक है। सेक्शन सेकंड, अब जैसे कि मैं कहता हूँ आप Navik GD का फॉर्म अप्लाई करते हो ब्रदर, तो आपको सेक्शन फर्स्ट का भी फॉर्म देना, पेपर देना पड़ेगा और सेक्शन सेकंड का भी देना पड़ेगा। कैसे? सेक्शन सेकंड में मैक्सिमम मार्क्स 50 होगा, टाइम आपका 30 मिनट होगा, टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन 15 होंगे। भाई ये पेपर बहुत धुआंधार होने वाला है क्योंकि ऑनलाइन सब पेपर होने वाले हैं और ऑनलाइन में मतलब कि आपको फिजिक्स एंड मैथ टेक्निकल वाला पढ़ना पड़ेगा और 15 मिनट मिलेंगे 25 क्वेश्चन के लिए, जबकि आपको नेवी एयरफोर्स में पता है 20 मिनट तो मिल ही जाते हैं यार, तो काफ़ी दिक्कत होगा, लेकिन वो अपने बेसिस पे बनाएंगे कि इस बेस पे कैंडिडेट कर पाए, तो पहले से पहले भाई फास्ट होना पड़ेगा, ठीक है। उसमें से देखो पासिंग मार्क्स की बात कर लेता हूँ तो 20 नंबर केवल, अ, मतलब अनरिजर्व वालों को चाहिए और 70 number S C S T category वालों को चाहिए। और क्लास ट्वेल्थ का सिलेबस आपका आएगा, क्लास ट्वेल्थ का जो मैथ्स फिजिक्स सिलेबस होता है वो आएगा। बाकी ये जीडी का सिलेबस होता है, मैं ये आपको उठा के दिखाने वाला हूँ ऑफिशियल वेबसाइट से, बट, अ, नेक्स्ट पे सेक्शन थर्ड की बात कर लेता हूँ यार। अब इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल वाले हो तो ये आपको पहले सेक्शन फर्स्ट वाला पेपर ये ऊपर वाला देना होगा, उसके बाद आके आप ये वाला पेपर दे सकते हो। बट एक पासिंग क्राइटेरिया है और मेरिट आई थिंक चारों को बेसिस पे कनेक्ट मतलब बनाई जाएगी। आगे कुछ चीज़ें, the question paper for section first second third वगैरह वगैरह will be objective type, paper objective type होगा, 4 ऑप्शन होंगे। The candidate has to choose the correct option, there is no negative marking. ये अच्छी बात है, बट निगेटिव ठीक है यार, अगर कभी भी वैसे पंगे में फंसना कि कौन सा करे, निगेटिव नहीं है तो आपको करना चाहिए मेरे according. In the written examination test the detail syllabus for section वगैरह वगैरह is available on a coast guard website. Okay very sure. Tie break rule merit, अगर आपका ब्रेक कर जाते हो, आप दो कैंडिडेट बराबर पे आ जाते हो यार, तो जो मान लो मैं कहता हूँ जिसका एज पहले हो रहा है, जैसे एयरफोर्स भी ऐसा ही कर देता है, जिसका एज पहले हो जाता है उससे वो लोग पहले ले लेते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आपका जो सेक्शन यहाँ पे लिखा हुआ है, अगर आप, अ, सेक्शन फर्स्ट में ज़्यादा स्कोर कर देते हो तो आप केवल Navik GD के लिए और, अ, नाविक यांत्रिक के लिए ही एलिजिबल होगे, Navik DB के लिए नहीं। अगला यहाँ पे लिखा हुआ है कि candidate scoring more aggregate percentage qualifying exam tenth class for Navik DB और twelfth class for Navik GD and diploma for Yantrik as per the post applied. वो तो फॉर्म फिलिंग के लिए हो गया। Candidate older in age will be higher in a merit, ठीक है। आगे चलते हैं स्टेज सेकंड। अब स्टेज सेकंड यार थोड़ा सा इजी हो जाता है, इसमें आपका मीन्स फिजिकल टास्क वगैरह होगा जो आपको दिक्कत लेने का सीन नहीं है। डॉक्यूमेंट वगैरह की बात कर लेते हैं तो डॉक्यूमेंट पे एक अलग से वीडियो होगा, बट आगे कुछ चीज़ें बताने से पहले मैं आपको कुछ बता देता हूँ यार। देखो Indian Coastguard की अगर तैयारी करना चाहते हो यार तो अभी नहीं मैंने बोला इन लोगों से और अपन कराएंगे भी, टेंशन ना लेना। परीक्षा ऐप पे आपको, अ, Indian Coastguard Navik GD DB और यांत्रिक सबके लिए टेस्ट देखने को मिल जाएंगे। आपको कुछ भी नहीं करना यार, अ, मतलब कि अगर प्रिपरेशन कर रहे हो तो कोई दिक्कत का सीन नहीं है, आपको वहाँ पे टेस्ट लगाने को मिल जाएंगे, ऑनलाइन टेस्ट आपको लगाने को मिल जाएंगे। कुछ भी नहीं करना, आपको वन फोर्टी रुपीज़ पे करने पड़ेंगे।
वैसे तो 280 प्राइस होता है, लेकिन एक बात बता दूँ, अपना Cupon Code ONLINED50 डाल देना बाई करते समय। और ये किसी के लिए भी, आप किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की प्रिपरेशन करते हो, railway N T P C group D, और अगर मैं बोलूँ तो यहाँ पे मतलब कि navy double A S S R M R air force X and Y, किसी की भी, तो बेस्ट आपको टेस्ट सीरीज मिल जाती है। सो, यहाँ पे Coastguard Navik DB GD का भी वेरी सून आने वाला है, तो आप ऑफलाइन ना बाई करके ऑनलाइन करना, बिकॉज आपका ऑनलाइन एग्जाम होने वाला है एवरीथिंग। बाकी कोई भी दिक्कत आए तो डेफिनेटली कमेंट में कमेंट करके बता सकते हो। एंड, uh, यही सारी की सारी चीज़ें, हाँ बाय ठीक है, बतानी थी मुझे, बाकी सारी की सारी चीज़ें हो चुकी हैं। अब जैसे ही आप सारी की सारी चीज़ें क्लियर कर जाते हो, और यहाँ पे देखो ये वाला सी नंबर या थोड़ा सा इंटरेस्टिंग है, यहाँ पे लिखा है inconsistent performance are those candidates whose percentage, uh, percentage scored in online examination is 30%, मतलब कि जिनका स्कोर 30% से कम होगा, score in the qualifying board diploma and वगैरह Navik GD स्कोर मतलब 110 मार्क्स, दोनों का डीबी पहले आपका सेक्शन फर्स्ट और सेक्शन सेकंड को मिला के 110 मार्क अगर वो कर जाते हैं, लाइक किसी सेक्शन में 50 मार्क कर जाते हैं और किसी सेक्शन में 60 मार्क कर जाते हैं, ठीक है, सेक्शन फर्स्ट में जैसे 60 एंड सेक्शन सेकेंड में 50, तो they thereby securing 110% mark, मतलब 100% marks in written examination, इसका मतलब वो 100% मार्क्स पा रहे हैं। If the aggregate percent of the candidate in 12th class is 70% और less than 70%, then the candidate inconsistent, inconsistent performer, there will be additional written examination for inconsistent, मतलब इनकंसिस्टेंट, मतलब कि भाई अगर इसका नंबर इतना आ जाता है ना तो उसे फिर से एक पेपर देना पड़ेगा। और ये काफ़ी इंटरेस्टिंग है क्योंकि कोस्ट गार्ड वालों लगेगा भाई कुछ फंडा कर दिया इन्होंने। This test will held after qualify PFT document verification for only in मतलब कि ऐसा उसी कैंडिडेट के लिए कराया जाएगा जो ऐसा कुछ फील होगा, ऐसा कुछ वहाँ पे दिखेगा। और सिंपल सा हो तो कोस्ट गार्ड पूरा इस बार, अ, बिल्कुल ओपन ओपन होगा सब कुछ। This test is only for passing marks, केवल पास करना होगा उसे, ठीक है। जैसे कि आपका स्टेज फर्स्ट एग्जाम होगा, बाकी यहाँ पे कुछ ऐसा होने वाला नहीं है। अ, यही इन्फॉर्मेशन मुझे देनी थी। वेरी सून सब कुछ आपको बताने वाला हूँ। वीडियो जैसा लगा हो कमेंट में बताना। And take care everyone, do share as much as you can. All the best and जय हिंद।